भारत एक बहुत ही खुप्षूरत दे थे पर एक जितना भी खुप्षूरत है उतना ही रहेस्य से भरा हुआ है भारत में ऐसे हजारों घटना हुई है जो आज तक किसी ने समझाना नहीं पाया चाहे वो स्पिरिच्यली हो और साइन चलिए उनी में से आज एक को हम एक्स्प्पोर करते है तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे है एक ऐसी घटना की जो पूरी दुनिया में अभी भी मिश्ट्री है वो घटना है केराल की ये रेड रिन और तत खून की बारिस की बारे मे तो चलिए शुरू करते है ये घटना घटी 5 जुलाई 2001 पे दोपाहर के वक्त तब लोग अपना काम कर रहे थे मगर तभी वो घटना घटी जो पूरी दुनिया में अभी भी मिश्ट्री है और वो था खून की बारिस आप लोग सोच रहे है खून की बारिस वो कैसे संबब हो सकता है तो चलिए इसके बारे में हम साइंट्वीकरी बात करते हैं पहले पहले साइंटिस्ट को लागा ये कोई पॉल्यूशन की बज़ा से हुआ है या कोई मीटियूर का टुकडा बारिस में मिल गया था इसके बज़ा से हुआ है इसकी बात इस बारिस की सैंपल को ले लेटरी में ले जाके इलेक्ट्रोन माइक्रोस्कोप की मार्ध्याम से परिक्सा खायने की बाद देखा गया कि ये कोई फॉल्यूसान या मीटियॉर का टुक्रा नहीं था बलकि ये चीज जो था वो जिन्दा था जी हाँ अपने सही सुना ये चीज जिन्दा था स्यांटिस्ट को ए आरबी की अर्थत रेट ब्राट से लगा जिससे खुन बनता है तिर स्यांटिस्ट को कैसे पता चलता कि ये जिन्दा है ये जानने के लिए सिर्फ एक ही उपाई था और वो था इसका दियने का श्ट्रॉक्चर दिखना पर इसके अंदर वो ही दियने में चाहे ये कितना भी जिन्दा की उना लगे मगर साइन्टिस्ट इसको इंटरनेशनल लेबल में परिक्सा करने चाते हैं इसकी बारी में सच्चा ही जानने के लिए इसकी बाद 10 साल तक इस आजित सी बारिस को एक्पिडिमिन किया गया साल 2012 में उनिवर्सिटी ओफ ग्ले मर्गन का डक्टर राचकुमर गनपपा और स्ट्वा ठॉक ने खोज निकाला इसके अंदर सज में दियने मौजू थे पाद कुछ पाप्लिक वीपोर्ट ने बोला कि ये कोई एलियन एक्टिविटी है जो धर्ती में लाइब भेच कर धर्ती के बारे में जानना चाती है मैं जानता हूँ आप लोगों में से कुछ लोगों को ये विश्वास नहीं होगा पर एक बड़ सुच के देखिए इस तरह की वस्तू के रला में ही क्यों पाया गया इसा चीज तो दुनिया में कही भी नहीं पाया गया लेकिन यहाँ पे कैसे मिला इस तरह के कनफ्यूजिंग फैक्ट के लिए आज भी साइन्टिस्ट को पता नहीं चला कि ये रेड ड्रेन और तद खुन की बारिस कैसे संबब हुआ था पूरी दुनिया में के आभी भी आज एक मिश्ट्री है अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया है तो लाइक, कॉमेंट, सेयर और सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग और मिश्ट्रियस वीडियो पाने के लिए हमारे साथ जूड़े रहिए और सपोर्ट करिए तो फिर आज के लिए इतना ही चलते है